आशा करते हूँ आप कुशर मंगल होंगे अपनी पढ़ाई और अपनी सेहत का पूरा ध्यान रख रहोंगे आज की इस वीडियो का बेसे से इंतजार कर रहे होंगे तो चलिए आज हम करेंगे कक्षा छे का भूगोल का पहला अध्याए स्वार्य मंडल में प्रिथवी चलिए आपने अक्सर सूर्यास्त के बाद आकाश में एक या दो चमकते बिंदु देखे होंगे कितना अच्छा लगता है उन्हें देखना लेकिन बाद में इन्हें संख्या बढ़ती जाती है आप उनकी गणना नहीं कर सकते संपून आकाश चोटी चोटी चमकदार वस्तुओं से भर जाता है जिन में से कुछ चमकीले होते हैं और कुछ धुन्दले से चमकीले होते हैं ऐसा प्रतीत होता है मानों आकाश में हीरे जड़ दिये गए हो लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप पहोगे कि इन में से कुछ ही टिम्टिमाते हैं काफी टिम्टिमाते नहीं हैं आप पूर्ण चंद्रमा को लगभग एक महीने में एक बार ही देख सकते हो यह पूर्ण चंद्रमा वाले रात पूर्णिमा होती है पंदरा दिन के बाद आप इसे नहीं देख सकते यह नए चंद्रमा की रातीर अमावस्या होती है क्या आपको इस बात पर आश्चर नहीं होता कि हम दिन के समय चंद्रमा एवं इन सब ही छोटी चमकीली वस्तूओं को नहीं देख पाते ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सूर्य के अत्याधिक तेज प्रकाश के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तूओं को हम दिन में नहीं देख पाते सूर्य चंद्रमा तथा वे सब ये वस्तूओं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं खगोलिय पिंड कहलाती है कुछ खगोलिय पिंड बड़े अकार वाले तथा गर्म होते हैं ये गैसों से बने होते हैं इनके पास अपनी उश्मा तथा प्रकाश होता है जिसे वे बड़ी मात्रा में कुछ सर्जित करते हैं इन खगोलिय पिंडों को तारा कहते हैं आप जानके हैरान होंगे परंतु सूर्य भी एक तारा है रात के समय चमकते तारे सूर्य के समान ही हैं लेकिन हमसे बहुत अधिक दूर होने के कारण हम लोग उनकी उश्मा या प्रकाश को महसूस नहीं कर पाते तथा वे अत्यंत छोटे दिखाई पड़ते हैं रात्री में आसमान की ओर देखते समय आप तारों के विभिन समुहों द्वारा बनाई गई विविद आकरितियों को देख सकते हैं ये नक्षत्र मंडल कहलाते हैं और सामेजर या बिग बियर इसी प्रकार का नक्षत्र मंडल है बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है सब्त रिशी जैसे कि शब्द से ही पता चलता है साथ तारों का समुह सब्त रिशी में एक सबसे ज़ादा चमकने वाला तारा दुरूफ तारा होता है जो कि आप इस चित्र में भी देख सकते हैं यह उर्सा मेजर का भाग है प्राचीन समय में लोग रात्री में दिशा का निर्धारन तारों की सहायता से करते थे उत्तरी तारा उत्तर दिशा विताता है इसे दुरूफ तारा भी कहते हैं कुछ खोगोलिय पिंडों में अपना प्रकाश एवं उश्मा नहीं होती है वेतारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं एसे पिंड ग्रह कहलाते हैं प्रित्वी एक ग्रह है प्रकाश सूर्य से प्राप्ट करती है प्रित्वी को बहुत अधिक धूरी से देखने पर यह चंद्रमा की तरह चमक्ती प्रतीत होती है आसमान में दिखने वाला चंद्रमा एक उप ग्रह है यह हमारी पृत्वी का सहचर है तथा इसके चारों और चक्कर लगाता है हमारी पृत्वी के समान साथ अन्य ग्रह भी है जो सूरे से प्रकाश एवं उश्मा प्राप्त करते हैं उन में से कुछ के पास अपने चंद्रमा भी है आप अपनी स्क्रीन पर सूरे और उसके आठों ग्रह देख सकते हैं सबसे पहला ग्रह है बुध सूरे के तारों और एक प्रिकर्मन अठासे दिन में लगाता है अपने अक्षपर गुर्णन 69 दिन में लगाता है बुध के बाद हम चलते हैं शुक्र पर सूरे के चारों और यह अपना परिकर्मन 255 दिनों में पूरा करता है अपने अक्षपर गुर्णन 243 दिन में पूरा करता है शुक्र से चलते हैं सबकी प्यारी प्रिथवी पर यह सूरे के चारों और एक प्रिकर्मन 365 दिनों में पूरा करती है और अपने अक्षपर गुर्णन एक दिन में प्रिथवी के बाद हम चलते हैं मंगल पर सूरे के चारों और एक 687 दिनों में पूरा करता है और अपने मंगल के बादाता है सबसे बड़ा ग्रेह जो की है ब्रस्पती सूरे के चाओ एक प्रिक्रम ब्रस्पती के कुल चारो और एक प्रिक्रम उनतिस सा पांच वहीने में लगाता है और अपने अक्ष्म पर गुर्णन दस घंटे सबसे अत्याधिक शनी के पास कुल गौर करें तो सूरे मंडल में सबसे अधिक चंद्रमा वाला ग्रेह शनी ही है शनी के बाद आता है यूरेनस यूरेनस सूरे के चारो और एक प्रिक्रिमन चुरासी साल में लगाता है और अपने अक्ष्म पर गुर्णन सत्रा घंटे और चौदा मिनट में यूरेनस के पास चंद्रमा की संख्या अब आता है सौरे मंडल का आखरी ग्रेह नेप्सून सूरे के चारो और एक प्रिक्रिमन यह 164 सालों में लगाता है और अपने अक्ष्म पर गुर्णन सोला घंटे में नेप्सून में कुल सौरेनस जैसे शूद्र के है उल्पश्म यह सब मंडल सौरे मंडल का निर्मान करते है सौरे परिवार का नाम देते है जिसका मुखिया सूरे है सूरे सूरे सौरे मंडल के केंद्र में सित है यह पहुत बड़ा है तथा अत्यादिक गर्म कैसों से बना है इसका खिचाव वल इससे सौरे मंडल को बांधे रखता है सुर्य सौरे मंडल के लिए प्रकाश एवं उश्मा का एक मात्र सुरोत रहा है लेकिन हम इसकी अत्याधिक उश्मा को महसूस नहीं कर सकते क्योंकि सबसे नजदीक का तारा होने के बावजूद यह हमसे बहुत दूर है सुर्य प्रित्वी से लगभग 15 करोड किलो मीटर दूर ग्रह हमारे सौरे मंडल में आठ ग्रह हैं सौरे से लूरी के अनुसार यह हैं बुद, शुक्र, प्रित्वी, मंगल, ब्रस्पती, शनी, यूरेनस तथा नेप्चुन सौरे मंडल के सबी ग्रह सौरे के चक्कर लगाते यह रास्ते दीर्ग वृताकार में फैले हुए हैं यह कक्षा कहलाते हैं शुक्र को प्रित्वी का जुडवा ग्रह माना जाता है क्योंकि इसका आकार एवं आकरती, लगभग, प्रित्वी समान है अभी तक ग्रहों की सूची में पुछ समय पहले खोजे गए अन्य खोलिय पिंड अथा प्लूटो कहे जा सकते हैं यह दो के पास चप्ती है यही कारण है कि इसकार को घू आप प्रिस्तियां संभवत केबल प्रित्वी पर ही पाई जाती भाईयों में जीवन के लिए गैस्टियां सौरे मंडल का सबसे बुद्ध ग्रह है अंतरक्ष दे के पर प्रित्वी नीले इसका तहाई भाग पानी से ड़का है इसलिए इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है चंद्रमा हमारी प्रित्वी के पास केवल एक उपक्र है इसका व्यास प्रित्वी के व्यास का केवल एक चोथाई है यह इतना बड़ा इसलिए चकर लगभग 27 दिन में पूरा करता है लगभग इतने ही समय में यह अपने अक्ष पर एक चकर पूरा करता है इसके परिणाम सुरूप प्रित्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है इन पिंडों को शुद्र ग्रह कहते हैं यह मंगल और ब्रस्पती की कक्षाओं के बीच है बेग्यानिकों के अनुसार शुद्र ग्रह ग्रह के ही भाग होते हैं जो की बहुत वर्ष पहले विस्पोर्ट के बाद ग्रहों से तूट कर अलग हो गए उलका पिंड सूरे के चारों और चक्कर लगाने वाले पत्त्रों के छोटे छोटे टुकडों को उलका पिंड कहते हैं कभी कभी ये पृत्वी पर भी गिर जाते हैं इस प्रक्रिया के दोरान वायू के साथ घर्शन होने के लिए गर्म होकर जल जाते हैं कभी कोई उलका पिंड पूरी तरह जले बिना ही प्रित्वी पर आ जाते हैं, जिससे धरातल पर गड्धे बन जाते हैं। क्या आपने तारों वाले खुले आकाश में एक और से दूसरी और तक पहली चोड़ी सफेद पट्टी कभी देखी हैं। एक चमकदार रास्ते को देखा है। यह लाखो तारों का समू है। यह पट्टी आकाश गंगा है। इस प्रकार लाखो आकाश गंगाएं मिलकर ब्रह्मान का निर्मान करती है। चलिए, अब हम जानते हैं कि हम अभी तक क्या सीखे। अगर हमें यह जानना हो कि ग्रह और तारे के बीच क्या अंतर है, तो हम क्या कहेंगे। ग्रह, ग्रह के पास अपना प्रकाश तथा उश्मा नहीं होती। बहीं तारे के पास अपना प्रकाश तथा उश्मा होती है। ग्रह तारे से छोटा होता है तारा ग्रह से काफी बड़ा होता है सौरे मंडल से आप क्या समझते हैं सूर्य, आठ ग्रह, उप ग्रह तथा कुछ अन्य खगोली ये पिंडों से मिलकर सौरे मंडल का निर्मान होता है और इसे हम सौरे परिवार का नाम देते हैं सौरे मंडल के मध्य में स्थित होता है ग्रह अपनी निश्चित कक्षा में सौरे का चक्कर लगाते हैं उप ग्रह ग्रहों की प्रिक्रमा करते हैं चलिए, अब आप सूरे से उनकी दूरी के अनुसार सभी ग्रहों के नाम बताईए सबसे पहले आता है बुद्ध फिर आता है शुक्र शुक्र के बाद आती है पृत्वी पृत्वी से आता है अगला मंगल मंगल के बाद आता है ब्रस्पती ब्रस्पती के बाद आता है शनी शनी के बाद आता है यूरेनस और फिर आखरी आता है नेप्चुन पृत्वी को अद्धुद ग्रह क्यों कहा जाता है पिलकु सही जवाब जीवन की अनुकूल परिस्थितियां संभवत केवल पृत्वी पर पाई जाती है पृत्वी पर जल उपलब है जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है पृत्वी पर जीवन दाई ओक्सीजन गैस ओजोन परत पाई जाती है अगला सवाल हम हमेशा चंद्रमा के एक ही भाग को क्यों देख पाते हैं इसका उत्तर बहुत ही सरल है चंद्रमा लगभग 27 दिन में पृत्वी का एक चकर पूरा करता है यह अपनी दूरी पर भी एक पूरे चकर में भी इतना ही समय लेता है इस प्रकार ये दोनों प्रकार की गतियों को पूरा करने में समान समय लेता है यही कारण है कि हम द्रमा का एक ही भाग देख पाते हैं चलिए बताईए अब ब्रह्मान क्या होता है करोडों तारों बालों तथा गैसों की एक परनाली आकाश गंगा है इस प्रकार की लाखों आकाश गंगाय मिलकर ब्रह्मान का निर्मान करती है हम सभी इसी ब्रह्मान का हिस्सा है चलिए अब छोटा सा क्विज खेलेंगे आपको सही तरताना है किस ग्रह को पृत्वी के जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है ब्रास्पती, शनी या शुक्र बिल्कुल सही जवाब सूरे से तीसरा सबसे नस्दीक ग्रह कौन सा है सूरे से तीसरा सबसे नस्दीक ग्रह हमारी प्रित्वी है बिल्कुल सही सभी ग्रह सूरे के चारों और किस प्रकार के पत पर चक्कर लगाते हैं वृतिय पत पर, आयताकार पत पर या फिर दीर्ग वृताकार पत पर सही जवाब सभी ग्रह सूरे के चारों और दीर्ग वृताकार पत पर चक्कर लगाते हैं दुरुव तारे से किस दिशा का ज्यान होता है दक्षिन, उत्तर या पूर्व दुरुव तारे से हमें उत्तर दिशा का ज्यान होता है पहुत अच्छी शूत्र ग्रह किन ककशाओं के बीच पाए जाते हैं शनी एवं ब्रस्पति मंगल एवं ब्रस्पति या प्रित्वी एवं मंगल शूत्र ग्रे, मंगल एवं प्रस्पती की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं सही जवाब चलिए अब चलते हैं रिक्त स्थानों की तरफ डैश का एक समूग जो विभिन प्रती रूपों का निर्मान करता है उसे डैश कहते हैं तारों का एक समूग जो विभिन प्रती रूपों का निर्मान करता है उसे तारा मंडल कहते हैं तारों की एक बहुत बड़ी प्रनाली को डैश कहा जाता है तारों की एक बहुत बड़ी प्रनाली को आकाश गंगा कहा जाता है प्रित्वी के सबसे करीब डैश है पृत्वी के सबसे करीब चंद्रमा है सूर्य से तीसरा सबसे नजदीक ग्रह डैश है सूर्य से तीसरा सबसे नजदीक ग्रह पृत्वी है ग्रहों के पास अपनी डैश तथा डैश नहीं होती ग्रहों के पास अपनी उश्मा तथा अपना प्रकाश नहीं होता तो कैसा लगा आस्मा के आगे का वो जहाँ तारे हैं नक्षत्र मंडल हैं ग्रह है और बहुत कुछ है वहाँ आशा करती हूँ आज की इस वीडियो से आपको बहुत बाट कुआबा इसी ग्यान को आगे बढ़ाते रहिए इस वीकांत में एक गाना है वो गाना ध्यान से सुनिए और साथ में गुन-गुनाईए हम जल्द ही एक ने विश्मात पिस आएंगे तब तक के लिए नमाश्या